नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Hindi Sahitya Warta में। दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं हिंदी की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि और हिंदी का जो भौगोलिक विस्तार, जो ये दो टॉपिक्स हमने अपनी पहली इकाई के अंतर्गत क्लियर कर लिए थे, इन्हीं के संबंधित हमारी जो पहली महत्वपूर्ण जो प्रश्नोत्तरी है उसको हम आज करेंगे। तो चलिए बिना देर किए हुए शुरू करते हैं आज की जो ये प्रश्नोत्तरी है इसको। तो सबसे पहला जो प्रश्न है देखिए वो है अपभ्रंश शब्द का प्रथम प्रामाणिक प्रयोग मिलता है। दोस्तों बहुत ही ध्यानपूर्वक आपने इस प्रश्नोत्तरी को देखना है और समझना है, क्योंकि इसी प्रश्नोत्तरी से जो हमने ये 10-12 प्रश्न तैयार किए हैं, अगर हम इनको सही तरीके से पढ़ते हैं तो कम से कम हमारे 40-50 प्रश्न इसी प्रश्नोत्तरी से हो जाएंगे, इन्हीं 10 प्रश्नों से हो जाएंगे, क्योंकि एक प्रश्न में अनेकों कई उसमें अंश जुड़े होते हैं जहां से हम अन्य प्रश्नों को बना सकते हैं। तो बहुत ध्यानपूर्वक आप देखेंगे, मुझे इतनी उम्मीद है आपसे। तो चलिए शुरू करते हैं कि सबसे पहला जो हमारा प्रश्न है देखिए वो है अपभ्रंश शब्द का प्रथम प्रामाणिक प्रयोग मिलता है। देखिए यहाँ पर क्या पूछ रहा है एग्जामिनर हमसे कि जो अपभ्रंश शब्द का है उसका प्रथम प्रयोग कहाँ पर मिलता है। देखिए भाषा का नहीं पूछा गया है, शब्द का पूछा गया है। तो हमारे सामने विकल्प हैं नाट्यशास्त्र, अष्टाध्यायी, महाभाष्य और काव्यादर्श। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर लिख सकते हैं कि इसका उत्तर क्या है, और आप लास्ट में ये भी लिख सकते हैं कि आपके टोटल जो प्रश्न हैं उनमें से कितने सही हैं और कितने जो आप सही नहीं कर पाए हैं। तो चलिए मैं आपको इसका आंसर बता देता हूं। देखिए जो अपभ्रंश शब्द है उसका सबसे जो पहला प्रमाणिक प्रयोग मिलता है वह मिलता है महाभाष्य में। अब हम देखेंगे कि जो महाभाष्य है वो किसकी रचना है। तो दोस्तों ये रचना है पतंजलि की, और पतंजलि ने जो महाभाष्य में अपभ्रंश शब्द के लिए क्या कहा था यह हम, हम सब जानते हैं। उन्होंने कहा था इसके लिए अपशब्द। देखिए अगर यहां पर अपभ्रंश का प्रथम प्रामाणिक प्रयोग मिलता है, इस तरीके से प्रश्न पूछा होता कि अपभ्रंश का प्रथम प्रामाणिक, तब हो जाना था ये मतलब भाषा का, तो तब इसका आंसर क्या होना था नाट्यशास्त्र में, है ना। अगर यहां पर शब्द पूछा गया है तो इसीलिए हम इसका उत्तर क्या देंगे, महाभाष्य, जो किसके द्वारा लिखा गया है, पतंजलि के द्वारा लिखा गया है। क्लियर है दोस्तों? तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो ये पूछता है कि वैदिक संस्कृत का विभाग निम्न में से नहीं है। तो वैदिक संस्कृत के जो विभाग हैं उनके बारे में हमने पहली क्लास में पढ़ लिया था दोस्तों। तो ऑप्शन देख लेते हैं क्या क्या है इसमें। सबसे पहले वेद, फिर विनय, ब्राह्मण और उपनिषद। तो हमने देखना है कि वैदिक संस्कृत के विभाग नहीं है, कौन सा नहीं है इनमें से। तो देखिए वेद, जिसको अन्य नाम से जाना जाता है संहिता, तो वेद के अंतर्गत संहिता भी आता है और इसके कौन से चार इसके वेद हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और सामवेद। ठीक है, दूसरा ऑप्शन है विनय। देखिए ये जो चीज है ये वैदिक संस्कृत के विभाग में शामिल नहीं है, है ना। ब्राह्मण है, ब्राह्मण में क्या है, इसमें धार्मिक कर्म, कर्म कांडों की व्याख्या है और उपनिषद जो है वो धार्मिक ग्रंथों की, ये ये जो ब्राह्मण जो ग्रंथ है उसका जो ये परिशिष्ट है। तो ये जो तीन है ये तो वैदिक संस्कृत के विभाग हैं, लेकिन विनय इसके अंतर्गत नहीं आता, तो इसलिए हमारा जो उत्तर होगा वो होगा विनय। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आगे वाला प्रश्न देख लेते हैं कि क्या है। इसमें है कि सद्य नीति ग्रंथ किस भाषा का है। तो देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये कि सद्य सद्य नीति ग्रंथ किस भाषा का है। सबसे पहले आपके पास है प्राकृत, फिर अपभ्रंश, लौकिक संस्कृत या फिर पाली। ये चार विकल्प हमारे सामने हैं, आप इसका उत्तर भी हमें कमेंट सेक्शन में जाकर दे सकते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आपको बता देता हूं कि सबसे पहले हमने सद्य नीति के बारे में जानना है कि सद्य नीति कैसा ग्रंथ है। तो पहली बात तो यही है कि ये किस प्रकार का ग्रंथ है, ये व्याकरण ग्रंथ है। ठीक है, अब हम नीचे देख लेते हैं आप अपने जो विकल्प हमें मिले हैं चार। अगर व्याकरण की बात कर रहा है तो पहले अगर हम देखें कि प्राकृत, तो प्राकृत में कितने व्याकरण लिखे गए हैं, तीन व्याकरण। ठीक ठीक है, तो तीन व्याकरण किस किस ने लिखे हैं? सबसे पहले दो तो उनके नाम से ही है, है ना, महाकच्चायन का कच्चायन व्याकरण है और मोगलान का मोगलान व्याकरण है, जो तीसरे हैं। ठीक है, तो ये हम किसकी बात कर रहे हैं, ये पाली की बात कर रहे हैं हम अभी, प्राकृत की नहीं। प्राकृत में तो दो ही हुए, ठीक है। पाली, जो पाली में कितने थे, तीन थे। कौन कौन से थे तीसरे? दो मैंने नाम बता दिए आपको। तीसरा, तीसरा नाम क्या था इसमें? तीसरा नाम था इसमें अग्गवंश। तो उन्होंने ही क्या लिखी है, सद्यनीति ग्रंथ लिखा है। तो इसका आंसर क्या होगा, पाली। तो ये किस भाषा का ग्रंथ है, पाली भाषा का। और प्राकृत में कितने हुए हैं, दो ही हुए हैं। कौन कौन से, वररुचि और आपका हेमचंद्र। तो इन दोनों ने क्या लिखे हैं, दो ही ग्रंथ लिखे हैं प्राकृत में। तो प्राकृत में दो व्याकरण ग्रंथ मिलते हैं, पाली में तीन उपलब्ध हैं। तो जो सद्य नीति है वो किसका है, अग्गवंश का है। ये आपने याद रखना है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न है प्राक पूर्व कृतम प्राकृतम, यह कथन है, किसका है यह कथन? देखिए ऑप्शन क्या है, वाक्पतिराज, नामी साधु, हेमचंद्र और विद्यापति। तो ये चार विकल्प हमारे सामने हैं। तो सबसे पहले तो देखिए ये जो कथन है ये किससे संबंधित है, ये हमें पहले देखना पड़ेगा। तो इसमें कहना क्या चाह रहा है, ये बोल रहा है कि प्राक पूर्व कृतम प्राकृतम, कि जो प्राचीन समय में बन गई थी वही क्या है, वही प्राकृत है। तो ये पहली बात तो ये है कि किसके संबंधित ये बात कही गई है, ये प्राकृत भाषा की उत्पत्ति के संबंध में बात कही गई है। तो प्रा-, प्राकृत भाषा की उत्पत्ति के संबंध में किन किन लोगों ने बातें कही हैं, तो सबसे प्रमुख जो है वो नामी साधु हैं। तो इसका सही आंसर क्या होगा, नामी साधु। तो नामी साधु का ही ये कथन है, ठीक है ना। और इन्होंने कहा है, इसको क्या कहा है कि ये प्राचीनतम जनभाषा है। कौन?
प्राकृत, ठीक है। जबकि हेमचंद्र ने क्या कहा कि संस्कृत से विकसित हुई है, है ना। क्या कहा हेमचंद्र ने कि जो प्राकृत है वो संस्कृत से विकसित हुई भाषा है, ठीक है। जबकि वाक्पति राज किसके साथ गए? नामी साधु के साथ गए, उन्होंने इसका समर्थन किया। कैसे किया? इन्होंने कहा कि जो प्राकृत है वो एक समुद्र की भांति है, जिस प्रकार सारा का सारा पानी क्या है समुद्र में आता है और समुद्र से बहकर चला जाता है, उसी प्रकार समस्त भाषाएं किस में आती हैं? प्राकृत में मिलती हैं और प्राकृत से ही आगे विकसित होती हैं, ठीक है ना। तो ये इसका आंसर क्या हो जाएगा फिर इस, इसके आधार पर कि इसका सही आंसर है नामी साधु। देखिए आपके बहुत सारे प्रश्न ऐसे ही क्लियर हो रहे हैं, तो आई होप आप लोग इस प्रश्नोत्तरी को एंजॉय कर रहे होंगे। चलिए अब अगला प्रश्न देख लेते हैं कि क्या है। अगला प्रश्न है कि आपने असंगत युगम को छांटना है, ठीक है। असंगत मतलब गलत। तो देखिए पहला क्या है कि मध्यवर्ती पहाड़ी शिमला, ये इसका बोली क्षेत्र इसमें साथ दिए आगे। दूसरा है देखिए भोजपुरी, तो ये गाजीपुर। तीसरा है मगही पटना, चौथा है कन्नौजी हरदोई। तो इसका उत्तर बताइए मुझे आप क्या होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा देखिए इसका होगा ऑप्शन एक। तो जो ये मध्यवर्ती पहाड़ी है, देखिए नाम से ही पता चल रहा है कि मध्यवर्ती मतलब पहाड़ी क्षेत्रों के मध्य भाग में जो बोली जाती है उस बोली को क्या कहते हैं, मध्यवर्ती पहाड़ी कहते हैं। लेकिन शिमला, शिमला जो है वो हाइट में है, ऊंचाई में है ना, तो इसलिए इसको क्या कहते हैं, पश्चिमी पहाड़ी के अंतर्गत आता है जो शिमला क्षेत्र है, ठीक है। और शिमला में कौन सी बोली बोली जाती है, ये हमने अभी पीछे वाली अपनी क्लास में ही देखा था, तो यहाँ पर बोली जाती है नेपाली, ठीक है ना। तो जो इस प्रश्न का सही आंसर होगा वो होगा मध्यवर्ती पहाड़ी और शिमला की मध्यवर्ती पहाड़ी। तो मध्यवर्ती पहाड़ी किसने नाम दिया है, देखिए ये भी हमने लास्ट क्लास में पढ़ लिया था, ये दिया था जॉर्ज ग्रियर्सन ने, और इसके अंतर्गत आती है दो ही, कौन कौन सी, गढ़वाली और कुमायूनी, ठीक है, क्लियर है। अगला है देखिए प्रश्न कि कौन सा कथन सत्य नहीं है। तो इस तरीके के प्रश्न अब जो है एनटीए पूछ रहा है कि आपका जो एनालिसिस करने की जो क्षमता है उसको देखता है एनटीए कि आप कितना समझते हैं चीज़ों को, ठीक है। तो इस तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इसके लिए भी आपने क्या है तैयार रहना है। देखिए पहला है इसमें कि ब्रजभाषा उकार बहुल है, तो ये बिल्कुल सही है कि ब्रजभाषा जो क्या है उकार बहुल है, और ये किसके अंतर्गत आती है, ये पश्चिमी जो हिंदी है उसके अंतर्गत आती है, ठीक है ना। दूसरा है कि ब्रजभाषा के आदि अक्षर में स्वर लोप होता है। देखिए अगर सही तरीके से हमने उस क्लास में पढ़ा होगा या जब हम इस चीज़ को पढ़ रहे थे तो हम इसका जल्दी से बता पाएंगे कि इसका आंसर क्या हो सकता है। ठीक है, तो ब्रज भाषा के आदि अक्षर में स्वर लोप होता है, यह कथन क्या है? गलत है। तो एक तो ये हो गया, दूसरा हो गया, ठीक है। फिर तीसरा है कि जानकी मंगल ब्रज भाषा में है। तो जानकी मंगल किसकी रचना है? ये तुलसीदास की रचना है। और ये किस भाषा में लिखी गई है? ये अवधी भाषा में है, है। तो इसलिए ये जो ऑप्शन नंबर तीन या यूं कहें जो तीसरा जो कथन है वो भी क्या है? गलत है। फिर आता है चौथा कि ब्रज भाषा का अन्य नाम अंतर्वेदी है। तो ये कथन सही है या गलत है? तो ब्रज भाषा का अन्य नाम अंतर्वेदी क्या है? बिल्कुल सही है। तो देखेंगे हम कि पहला और जो चौथा है वो दोनों कथन क्या है? वो सत्य है। ठीक है, तो इसलिए ये ऑप्शन नहीं हो सकता। ठीक है, तो ऑप्शन बचता है हमारे पास दूसरा और जो तीसरा है, देखिए ये क्या है? ये असत्य है। ठीक है, इसलिए हमारा प्रश्न होगा ऑप्शन सी। ठीक है ना। और ब्रज भाषा का अन्य नाम अंतर्वेदी क्यों पड़ा, ये चीज आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि अंतर्वेदी इसे क्यों कहा जाता है। चलिए हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि खड़ी बोली का जो प्रथम महाकाव्य है वो प्रिय प्रवास है और इसमें वर्णन है। देखिए बहुत अच्छा प्रश्न है ये भी कि खड़ी बोली के प्रथम महाकाव्य में किस चीज का वर्णन है। पहला है राधा कृष्ण के वियोग का, कृष्ण के बचपन से लेकर मथुरा जाने तक का, कृष्ण से गोपियों के अलगाव का, या फिर कृष्ण की मृत्यु का। तो जब इस प्रश्न को भी हमने अच्छे से क्लियर कर लिया था कि कृष्ण के बचपन से लेकर के मथुरा जाने तक का क्या है इसमें वर्णन मिलता है, तो इसलिए इसका उत्तर क्या होगा दूसरे नंबर का, ठीक है ना, प्रिय प्रवास। तो प्रिय प्रवास कब लिखा गया था? 1914 में। और ये खड़ी बोली का क्या है? पहला महाकाव्य है। और इसके जो रचयिता हैं वो कौन है? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। तो इसका अन्य नाम मैंने बताया था आपको कि क्या नाम है, ब्रजांगना विलाप। कि जब कृष्ण क्या है मथुरा को, सॉरी गोकुल को छोड़ के मथुरा जाते हैं तो गोकुलवासी जो है बहुत दुखी और व्यथित हो जाते हैं और इसलिए वो वहां पर एक तरीके से विलाप करने लग जाते हैं, इसीलिए इसका नाम क्या पड़ा, ब्रजांगना विलाप। इस तरीके से आपने इसको याद रखना है। तो ये हो गया प्रश्न नंबर सात। अगला जो प्रश्न है वो देख लेते हैं कि हरियाणवी को बांगरू नाम किसने दिया। देखिए बहुत ही सिंपल और बहुत ही सरल सा प्रश्न है ये कि हरियाणवी को बांगरू नाम किसने दिया, और ये प्रश्न बहुत बार परीक्षा में पूछा गया है। सीधा सा प्रश्न है, सीधा सिंपल साधारण। तो देखिए हरियाणवी हरियाणा के क्षेत्र के आसपास जो बोली बोली जाती है उसको क्या कहते हैं, हरियाणवी कहते हैं। अन्य नाम उसका क्या है, बांगरू है। लेकिन किसने नाम दिया? देखिए भोलानाथ तिवारी, सुनीति कुमार कुमार चटर्जी, हरदेव बाहरी और ग्रियर्सन। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ग्रियर्सन, ठीक है ना। तो इसको बांगरू नाम किसने दिया है, ग्रियर्सन ने दिया है। इसको किस अन्य किस नाम से जाना जाता है ये भी आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि हरियाणवी को अन्य नाम क्या-क्या दिए गए हैं, ठीक है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं कि ईसा की किस शताब्दी में अपभ्रंश का व्यवहार लोक भाषा के अर्थ में होने लगा।
छठवीं शताब्दी, आठवीं शताब्दी, नौवीं शताब्दी या ग्यारहवीं शताब्दी। तो देखिए, सबसे पहले हम क्या देखेंगे इसमें, सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि जो अपभ्रंश है उससे पहले कौन सी बोली बोली जाती थी या कौन सी भाषा थी। तो अगर हम विकास क्रम देखें तो बहुत बार ये विकास क्रम, भाषा की विकास क्रम का प्रश्न भी पूछा जाता है। जैसे सबसे पहले थी वैदिक संस्कृत, फिर लौकिक संस्कृत, फिर पाली, फिर प्राकृत, फिर अपभ्रंश। तो इसका हमें समय भी याद होना चाहिए कि कब से कब तक पाली रही, कब से कब तक प्राकृत रही। तो पहली से लेकर के 500 ईस्वी तक कौन सा था, प्राकृत का काल था। तो वहीं से 500 से बाद का जो समय था वो किसका है, वही है अपभ्रंश का। तो इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि जो छठवीं शताब्दी थी वही क्या है, इसका सही आंसर है। वहीं पर लोगों ने क्या कर लिया था, इसको व्यवहार में लाना शुरू कर दिया था। ठीक है, तो छठवीं शताब्दी से इसका लोक भाषा के अर्थ में होने लगा था किसका प्रयोग, अपभ्रंश का। ठीक है, तो अब हम बढ़ते हैं अपने आखिरी प्रश्न की ओर। अर्धमागधी अपभ्रंश से विकसित बोली है। तो अर्धमागधी, तो अर्धमागधी जो अपभ्रंश है, सबसे पहले तो आता है कि उसकी उपभाषाएं कौन सी हैं, ठीक है ना, तो ये भी हमें पता होना चाहिए। अब प्रश्न हम देख लेते हैं कि अर्धमागधी अपभ्रंश से विकसित बोली पूछा गया है, उपभाषा नहीं पूछा गया है, बोली पूछा गया है। पहला है मगही, दूसरा है भोजपुरी, तीसरा है बघेली और चौथा है मालवी। ठीक है, तो अर्धमागधी अपभ्रंश से विकसित कौन सा हुआ है, इससे हुआ है पूर्वी हिंदी। तो पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आती हैं तीन बोलियां, कौन कौन सी, अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी। तो इसका सही आंसर क्या होगा, बघेली। क्लियर है। तो बघेली को देखिए, इसको अन्य नाम क्या दिया जाता है, रिवाई, क्योंकि इसका केंद्र जो क्या है, रीवा है। ठीक है, क्लियर है। तो ये थे दोस्तों कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो हमने हिंदी की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि और इसके भौगोलिक विस्तार, जिसमें हमने जो उपभाषाएं, बोलियां वगैरह जो पढ़ी हैं विस्तार के अंतर्गत, भौगोलिक विस्तार के अंतर्गत, तो वहीं से कुछ एक प्रश्न तैयार करने की मैंने एक छोटा सा एक प्रयास किया था। उम्मीद है आप लोगों को ये प्रयास पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, अगर ये प्रश्नोत्तरी को आपने एंजॉय किया, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में नई ऊर्जा और स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।